दोस्तों Pradeep Giri 11th 12th academy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने इसके पहले एक्सरसाइज नंबर 3.2 बी हमने कवर किया, ए भी हमने कवर किया और फाइनली दोस्तों आज हम सी की ओर आ रहे हैं। अब देखो सी वाले पार्ट में मेन फंडा एक ही है, एक ही पार्ट में पूरा का पूरा सम है। अगर आप एक सम का अगर अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो आपको सभी सम खुद सॉल्व करने आएगा। मोस्टली ये वाला पार्ट लीनियर बाय क्वाड्रेटिक है। अब सर बोलोगे लीनियर और क्वाड्रेटिक क्या होता है, तो देखो दोस्तों अगर ऊपर कहीं पे भी आपको कोई ऐसा फंक्शन दिखाई दे जिसका डिग्री वन है, जैसे x है, x रेस टू कुछ नहीं है तो मतलब x रेस टू वन है, मतलब उसका डिग्री वन है। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका डिग्री कितना है दोस्तों, टू है। तो ये क्या हो गया दोस्तों आपका लीनियर हो गया और ये क्या हो गया दोस्तों आपका क्वाड्रेटिक हो गया। तो लीनियर बाय क्वाड्रेटिक कहीं पे भी अगर ऐसा सम दिखाई दे तो आपको ये वाला मेथड अप्लाई करना है। अब देखो दोस्तों अगर आप टाइप वाइज अगर आप इंटीग्रेशन को कवर कर रहे हो तो आप फटाफट फटाफट अपनी चीज़ों को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे पहला सम आपको दिखाई दे रहा है और मैं यहाँ पे कुछ आपको लॉजिक बताऊंगा, और अगर आपने इसके पहले, बस मैं बोल रहा हूँ कि तीन से चार स्टेप्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, then इसके बाद पूरा का पूरा पार्ट आपका प्रीवियस पार्ट है। अब देखो मैं यहाँ पे चीज़ों को सॉल्व कर रहा हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं पता है, डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव निकालते हैं। Denominator x square plus six x plus five, इसका अगर मैं डेरिवेटिव निकालूँ तो एक्स स्क्वायर का क्या आएगा टू एक्स, सिक्स एक्स का क्या आएगा दोस्तों सिक्स, हमने निकाल दिया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, देखो मैं इंटीग्रेशन लिख रहा हूँ, इसको भी आप लिख सकते हो। अब देखो दोस्तों डिनोमिनेटर वाला part same as it is आप कॉपी कर लो, x square six x plus five और डी एक्स। और ये यहाँ पे कॉपी करने के बाद आपको क्या ध्यान रखना है कि इसका डेरिवेटिव क्या निकाला था आपने, वो यहाँ पे आप लिख दो। और दोस्तों उसके बाद एक डायलॉग याद रखने का, ओल्ड बाय न्यू। क्या याद रखोगे, old by new. Sir old by new पे क्या लिखना है सर, ओल्ड मतलब आपको हमेशा ये स्टेप से ही रिलेशन लेना है। यहाँ पे न्यूमरेटर में x का कोएफिशिएंट क्या था, ओल्ड है, फिर बाद में वो चेंज हुआ मतलब ये न्यू आया, तो आपको यहाँ पे ओल्ड बाय न्यू लिखना है। पहले क्या था, थ्री था, फिर चेंज होके क्या आया, टू आया, तो ओल्ड बाय न्यू लिख दिया। अब करना क्या है दोस्तों पता है, यहाँ तक सिंपल आ गया, आपने डेरिवेटिव लिखा ओल्ड बाय न्यू। अगर समझो यहाँ पे फाइव होता, यहाँ पे एट होता तो फाइव बाय एट लिखते, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों जस्ट इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, थ्री बाय टू को टू एक्स प्लस सिक्स से मल्टीप्लाई करना हमेशा। देखो three by two multiply by two x है, बच्चों की तरह बता रहा हूँ, नहीं तो एक ही स्टेप में डायरेक्ट बता देता। इसको भी मल्टीप्लाई हुआ थ्री बाई टू, इसको भी मल्टीप्लाई हुआ। ये देखो ये टू टू कैंसिल हो गया, तो फाइनली यहाँ पे क्या आया दोस्तों थ्री एक्स, ये इसको टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आया थ्री, थ्री थ्री से क्या होगा नाइन। अब दोस्तों जो भी आपका आंसर आया आपको इसको कंपैरिजन ऊपर वाले स्टेप से करना है। ऊपर वाले स्टेप में three x three x match हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ पे क्या दिख रहा है प्लस नाइन, यहाँ पे है क्या प्लस नाइन, सर नहीं है। उसका आपको क्या करना है अपोजिट पार्ट लेना। अगर इनकेस यहाँ पे माइनस नाइन मिलता तो माइनस नाइन का अपोजिट क्या होता प्लस नाइन। अगर समझो यहाँ पे प्लस टू होता, प्लस टू का अपोजिट माइनस टू, तो यहाँ पे प्लस नाइन है, प्लस नाइन का अपोजिट क्या आएगा माइनस नाइन हमें लेना है।
सर बस इतना ही, एक मिनट, आपने थ्री एक्स थ्री एक्स को मैच कर दिया, ठीक है, ये आपने एक्स्ट्रा पार्ट भी लिख दिया। अब यहाँ पे देखो कुछ बचा है क्या? यस सर, प्लस फोर बचा है, उसको सेम टू सेम कॉपी करना जो मैं बोल रहा हूँ। बस यहाँ पे ये याद रखना, यहाँ पे जो एक्स्ट्रा टर्म आएगा उसका अपोजिट टर्म लेना है, बट फिर वहाँ पे कुछ बचा है तो आपको लिखना है, नहीं बचा होता तो नहीं लिखते। अब जितना मैंने स्टेप्स बताया है, मैं चाहता हूँ कि वीडियो को आप रोक दो और फिर से आप दो से तीन मिनट फिर से उसी वीडियो को फिर से पीछे देखो। बस यही मेन था, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं है, बाकी पूरा का पूरा सेम स्टेप्स है। हाँ, अगर ऑफलाइन क्लास होता तो मैं चार से पांच एग्जांपल्स लेता, बार बार बताता, पर ये वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा। तो आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि आप वीडियो को बार बार पीछे करके यही स्टेप्स को देख सकते हो, तो बहुत अच्छे से आपके दिमाग में बैठ जाएगा। अब देखो दोस्तों, थोड़ा सा मैं इसको सॉल्व करूंगा। Three by two, two x plus six, यहाँ पे plus minus minus nine minus four five, sign of greater number, nine का माइनस साइन है, then x square plus six x plus five, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एक्स। अब अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो दोस्तों ब्रैकेट के बाद वाले पार्ट से आपको इसको स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट देखो मैं कैसे कर रहा हूँ, ये देखो three by two, two x plus six, और यहाँ पे क्या आएगा x square plus six x plus five, यहाँ पे डी एक्स ले लो क्योंकि ये इंटीग्रेशन है। देखो यहाँ पे ये माइनस साइन जो दिख रहा है यहाँ पे मैंने लिखा, और अब मैं क्या कर रहा हूँ इसको स्प्लिट कर दे रहा हूँ, ये वाला पार्ट अब अलग कर रहा हूँ, उसके नीचे भी डिनोमिनेटर ले ले रहा हूँ, x square plus six x plus five, और साथ में डी एक्स लिखना होता है। इंटीग्रेशन करना कुछ नहीं है। जैसे अगर समझो यहाँ पे, यहाँ पे समझो एक्स है, यहाँ पे वाई है, फाइव है, तो आपने एक बार एक्स को फाइव लिया और एक बार वाई को फाइव लिया, मतलब दोनों को आपने क्या कर दिया, ये किया। तो मैंने देखो ये दोनों को स्प्लिट किया, ये सेम टू सेम स्टेप, चाहे कितना भी, एक इस सम की खासियत ये है ना दोस्तों कि कितना भी अगर डेंजर सम आ जाए तो आपको एक ही स्टेप से सॉल्व करना है, कुछ अलग नहीं है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे I which is equal to, अब देखो ये जो थ्री बाई टू है यहाँ आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू एक्स प्लस सिक्स, और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों x square plus six x plus five और डी एक्स। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, फाइव बाहर ले लिया, तो one upon one upon x square plus six x plus five of d x हमने लिख दिया। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको 3.2 ए में एक कोरोलरी पढ़ाया था, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ using integration f dash x upon f of x और यहाँ पे डी एक्स। कहीं पे भी अगर आपको कोई फंक्शन दिखाई दे और उस फंक्शन का ऊपर डेरिवेटिव दिखाई दे तो आप उसको डायरेक्ट लॉग ऑफ फंक्शन ले सकते हो। क्या ले सकते हो दोस्तों, log of function plus c. तो ये हमेशा याद रखना है, कोई भी अगर आपको फंक्शन दिखे और उसी का ऊपर आपको डेरिवेटिव दिखाई दे तो आप डायरेक्ट उसको इस तरह से ले सकते हो। जैसे अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो I which is equal to, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री बाई टू, ये फंक्शन है उसका ऊपर डेरिवेटिव है, तो डायरेक्ट इसका आंसर आप क्या लिख सकते हो, log of function. Log of function मतलब यहाँ पे क्या आएगा x square plus six x plus five माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फाइव। अब देखो यहाँ पे वन बाय, देखो ये वन बाय क्वाड्रेटिक है तो मैं इसको क्या ले लूंगा I one. क्रम आप जा रहे हो स्कूल, हाँ, तो देखो ये वन बाय क्वाड्रेटिक वाले मेथड से हम सॉल्व कर सकते हैं। क्रम एक गिलास पानी पिला दो, एक गिलास पानी। तो यहाँ पे हम इसको वन बाय क्वाड्रेटिक वाले मेथड से हम सॉल्व कर सकते हैं और वन बाय क्वाड्रेटिक तो आपको मैंने बहुत अच्छे से सिखाया। तो देखो मेन सम यहाँ ही तक था। अब, अब आपको वन बाय क्वाड्रेटिक के तो इतने सारे एग्जाम्पल्स आपने प्रैक्टिस किए हैं। देखो यहाँ पे I one है, देखो अब इसको आप अलग से सॉल्व करो, इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट ले लो। अब देखो यहाँ पे मैं सॉल्व कर रहा हूँ वन अपॉन क्या है दोस्तों एक्स स्क्वायर है प्लस सिक्स एक्स है प्लस फाइव है और डी एक्स है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा b square upon four a six square a one, तो thirty six divide by four मुझे ऐसा लग रहा है नाइन आएगा। अब मैं इसको नेक्स्ट स्टेप में लेना चाहता हूँ, नेक्स्ट स्टेप में हम इसको ले लेते हैं। देखो मैं जानबूझ के नेक्स्ट स्टेप में इतने स्टेप्स लिख रहा हूँ कि आपको सब चीज़ें डायरेक्ट डायरेक्ट दिखाई दे, बार बार पीछे ना देखना पड़े। अब देखो दोस्तों यहाँ पे I one which is equal to integration one upon x square plus six x, हम स्टार्टिंग के दो टर्म लेते हैं, फिर हम इसको लिखते हैं प्लस नाइन और इसको हम माइनस नाइन से बैलेंस करते हैं और साथ में क्या है दोस्तों प्लस फाइव, ये आपको पता होगा। Then दोस्तों वन अपॉन ये क्या हो जाएगा फर्स्ट वाला पार्ट लास्ट वाला पार्ट ले लो, फर्स्ट किसका स्क्वायर है एक्स का, ये किसका स्क्वायर है थ्री का, और दोस्तों यहाँ पे कौन सा साइन है प्लस है और इसको होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर दो, plus minus minus nine minus five four आएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों d x. Then I one which is equal to integration of one upon x plus three का होल स्क्वायर और यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, तो क्रम के लिए एक बार कमेंट में thank लिख देना सब लोग, क्योंकि क्रम ने मुझे एक गिलास पानी पिलाया। क्रम कुछ बोलना चाहते हो आप? चलो बोल दो, बोल दो सबको, सब लोग क्रम की बातें ध्यान से सुनो यार, क्रम क्या बोलना चाह रहे हैं।
बच्चों, मैं स्कूल जा रहा हूँ।
क्रम स्कूल जा रहे हैं, क्रम की हाइट थोड़ी छोटी सी है, अभी छोटू है इसलिए आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, पर क्रम का जल्दी क्रम आपको आएंगे, अभी बहुत बिजी चल रहे हैं, स्कूल जा रहे हो ना। अब दोस्तों यहाँ पे ये वाला पार्ट जैसे ही आपका हुआ, अब देखो दोस्तों ये फोर, फोर किसका स्क्वायर है टू का स्क्वायर है और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एक्स आएगा। अब यहाँ पे इतना पार्ट होने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे फॉर्मूला यूज करेंगे, यूजिंग कौन सा फॉर्मूला दोस्तों one upon x square minus a square d x, तो क्या आएगा one upon two a log x minus a upon x plus a और प्लस सी।
तो जनरली मैं इस फॉर्मूले का यूज़ करने वाला हूँ। देखो जितना अच्छा आप पेपर प्रेजेंटेशन रखोगे, मैंने बोला कि अगर आप सौ सम प्रैक्टिस कर रहे हो, इससे अच्छा ऐसे सम प्रैक्टिस करोगे जिसके एक सम प्रैक्टिस करने से दूसरे सम अपने आप सॉल्व हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे I one which is equal to, अब देखो इस वाले स्टेप पे फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, वन अपॉन टू ए, तो वन अपॉन टू ए का वैल्यू कितना है दोस्तों, टू है। और दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स, हाँ यहाँ पे एक्स मतलब क्या है दोस्तों, एक्स वहाँ पे जो दिख रहा है हमारा एक्स ये है और हमारा ये ये है, तो एक्स यहाँ पे हम क्या लिखेंगे एक्स प्लस थ्री और माइनस ए हमारा कितना है दोस्तों टू है। फिर से मैं यहाँ पे एक्स की जगह पे एक्स प्लस थ्री लिखूंगा, बीच में प्लस है, ए कितना है हमारा टू है और प्लस सी। तो I one which is equal to one by four log x plus one आएगा, थ्री माइनस टू वन और x plus five plus c. तो दोस्तों ये आपने पूरा का पूरा आंसर निकाल दिया। अब ये आंसर निकालने के बाद आपको क्या करना है, ये वाला इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो I which is equal to क्या है दोस्तों, three by two log x square plus six x plus five minus five. I one का आंसर क्या है दोस्तों, वन बाय फोर। तो वन बाय फोर के बदले फोर यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, वन को अगर मैं फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा तो फाइव होगा, और आगे क्या आएगा दोस्तों log x plus one x plus five और दोस्तों प्लस सी। तो ये हमारा है दोस्तों फाइनल आंसर। उम्मीद कर रहा हूँ कि अगर आप ये एक सम अगर आप सॉल्व करते हो तो इस एक्सरसाइज का हर एक सम आपको सॉल्व करने आएगा। मैं अभी आपको प्रूफ के साथ दिखाता हूँ। चलो इसके आगे का तो मैंने सम लिखा नहीं है, तो सम पहले लिख देता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने क्वेश्चन लिख दिया। अब देखो अगर आप ध्यान से देखोगे, अब आप मुझे बताओ ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे कि नहीं। भाई देखो सेम क्वेश्चन है, देखो लीनियर है, दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक्स, बस उसके आगे नंबर है, कोई दिक्कत नहीं है, हमने इसी की तरह सॉल्व किया है ना। ये देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे थ्री था, कोई दिक्कत नहीं, तो यहाँ पे सेम सम है टू है, तो ये सम और ये सम देखो linear by quadratic, linear by quadratic सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको सम पहचानने आना चाहिए। अब देखो ये वाला भी सम सेम है, कुछ अलग नहीं है, ये भी linear by root of quadratic है, और लीनियर बाय जैसे हमने बाकी के सम पढ़े वैसे ये linear by under root of quadratic है, और बस लास्ट में क्या होगा पता है, यहाँ पे रूट वाला फॉर्मूला आएगा, रूट वाला कोरोलरी लगेगा। तो कुछ नया नहीं है, कुछ अलग नहीं है, बट आपको मुझे ऐसा लगता है कि एक सम ये प्रैक्टिस करना चाहिए। तो बाकी अगर बस आप वो दो सम के सॉल्यूशंस भी अगर आप देख लोगे गूगल पे, नॉर्मली गूगल पे आप सर्च करोगे इसका सॉल्यूशन तो आपको मिल जाएगा, तो आप एक बार देख लोगे तो आपका काम हो जाएगा। फिर डायरेक्ट आप इस सम पे आ जाओ। अब देखो यहाँ पे मैंने बोला कि आपकी तैयारी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आपको कम से कम सम में ज़्यादा मार्क्स मिले, ये आपकी तैयारी होनी चाहिए। अब देखो मैं यहाँ पे फिर से मैं इसका डिनोमिनेटर ले रहा हूँ d by d x of denominator में रूट के अंदर जो पार्ट है वो लिया करो, जब रूट वाला पार्ट है पूरा रूट मत लेना। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो हम टू ऐसे ही रहेगा, एक्स स्क्वायर का क्या आएगा दोस्तों two x derivative and two x का क्या आएगा दोस्तों टू, तो फाइनली ये क्या हो जाएगा फोर एक्स प्लस टू। अब देखो मैं इसको पूरा का पूरा सम सेम मेथड से सॉल्व करूंगा, कुछ अलग नहीं। बुक में आप बहुत जगह देखोगे तो सम अलग मेथड से सॉल्व है, पर मैं यहाँ पे पूरा का पूरा सेम सॉल्व करूंगा और आपको मजा आ जाएगा कि अरे सर एक ही सम से आपने हमारा सभी सम का प्रैक्टिस करवा लिया। देखो मैंने सेम इसका डेरिवेटिव लिखा, ये लिखा, फिर हम क्या लिखते हैं दोस्तों ओल्ड बाय न्यू। ओल्ड यहाँ पे कितना है दोस्तों थ्री है, न्यू कितना है दोस्तों फोर है, तो ओल्ड बाय न्यू हो गया। अब दोस्तों ये पार्ट हो गया तो जस्ट ये अंदर मल्टीप्लाई होगा, तो देखो यहाँ पे three by four, four x plus two, ये जस्ट अंदर मल्टीप्लाई होगा तो three by four multiply by four x, three by four multiply by two, four four cancel हो गया तो ये थ्री एक्स है और ये टू वन जा टू टू जा, तो यहाँ पे क्या है थ्री बाय टू। अब यहाँ पे अगर आप एक्स्ट्रा देखोगे तो यहाँ पे एक्स्ट्रा टर्म आपको क्या आया, अब देखो three x three x match हो गया, एक्स्ट्रा का आया थ्री बाय टू, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस थ्री बाय टू से बैलेंस कर दो जैसे वहाँ पे नाइन आया था। और फिर इसके बाद इसमें एक्स्ट्रा टर्म कौन सा है प्लस फोर है, तो प्लस फोर हम सेम लिखते हैं और यहाँ पे डी एक्स है। बताओ मैंने पूरा का पूरा सम प्रीवियस सम की तरह ही सॉल्व किया, कुछ अलग नहीं, कुछ नया नहीं, सब सेम है। अब दोस्तों देखो ये I which is equal to, अब मैं क्या करूँगा पहले सिंप्लीफाई करता हूँ थ्री बाय फोर। मेरा मैथ्स इसीलिए लोगों को पसंद आता है कि सर आपके स्टेप्स बहुत अच्छे रहते हैं। Three by two plus four minus three plus eight divide by two, तो यहाँ पे क्या आएगा प्लस फाइव डिवाइड बाय टू। तो दोस्तों यहाँ पे आंसर, यहाँ पे हमने क्या लिखा फाइव बाय टू और ये under root of two x square plus two x plus one और डी एक्स। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद अब हमें क्या करना है दोस्तों, प्लीज़ ध्यान से अच्छे से चीज़ों को समझने की कोशिश करना है। अब यहाँ पे देखो प्लस साइन से आप स्प्लिट करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखो ये under root of three by four, four x plus two और नीचे क्या है under root of two x square plus two x plus one और डी एक्स, और प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों five by two under root of two x square plus two x plus one और यहाँ पे डी एक्स। ये हमने पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया। Then I which is equal to three by four यहाँ पे four x plus two under root of two x square plus two x plus one of d x, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों five by two one upon under root of two x square plus two x plus one of d x. हमने पूरा का पूरा पार्ट लिखा। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद दोस्तों सेम वही फंडा है। अब देखो यहाँ पे कोरोलरी बस चेंज होगा यूजिंग। अब हमने एक और कोरोलरी पढ़ा था कि under root of f of x है, फंक्शन अगर रूट में है और उसके ऊपर उसका डेरिवेटिव है तो इसका आंसर क्या आएगा, टू अंडर रूट ऑफ नीचे का जो डिनोमिनेटर है। ये भी हमने पढ़ा था, अगर रूट में हमारा फंक्शन है उसके ऊपर उसका डेरिवेटिव है, अगर रूट नहीं होता तो लॉग आता, पर रूट है तो सेम रूट लिखो, आगे बस टू ले लो। तो ये भी हमने पढ़ा था। तो बस इस वाले पार्ट में कोरोलरी चेंज है, बाकी फंडा तो सब सेम है। तो I which is equal to देखो थ्री बाय फोर सेम है, ये वाले पार्ट का ऊपर डेरिवेटिव है, सही बात है। देखो ना एक्स स्क्वायर का टू एक्स आएगा इंटू टू फोर एक्स हो गया, तो आप डायरेक्ट इसका आंसर कैसे लिख सकते हैं, two under root of same root जो नीचे का है, three x square plus two x plus one plus यहाँ पे क्या है फाइव बाय टू। ये one by root of quadratic से आप इसे सॉल्व करोगे और यहाँ पे क्या आएगा प्लस सी। अब one by root of quadratic मैंने आपको सिखाया है, आपको खुद मजा आ रहा होगा सर ये सब तो आप बनाने दो, हमें खुद आता है। तो यहाँ पे ये देखो यहाँ ये क्या हो गया टू एक्स स्क्वायर, ये क्या हो गया टू एक्स और ये क्या हो गया वन और यहाँ पे डी एक्स। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सम को सॉल्व करने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे और ट्राई करेंगे कि ये पूरा का पूरा सम सॉल्व हो जाए और इसका आंसर आ जाए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे I one which is equal to, सबसे पहले मैंने हमेशा बोला है कि ऐसे आप डायरेक्ट भी सम सॉल्व कर सकते हो, बट कभी भी अगर एक्स स्क्वायर टी स्क्वायर कुछ भी है तो उसके साथ जो टर्म है उसको आप कॉमन ले लो। जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे टू है तो आप इसको कॉमन ले लो, कॉमन लोगे तो यहाँ पे टू आएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसके साथ टू है तो यहाँ पे डायरेक्ट एक्स आएगा, बट इसके साथ टू नहीं है तो यहाँ पे क्या आएगा टू डिवाइड में आएगा। और फाइनली अगर मैं लिखूँ तो ये क्या आ जाएगा one upon under root of x square plus x plus one by two. और ये जो रूट टू है देखो ये टू बाहर नहीं आएगा, रूट फॉर्म में बाहर आएगा, तो ये ध्यान रखना क्योंकि साथ में ऊपर रूट है और यहाँ पे क्या डी एक्स है। अब इसका आपको आंसर निकालना है तो इसका आंसर कैसे आएगा दोस्तों, b square upon four a. B क्या है दोस्तों, एक्स के आगे जो टर्म होता है बी है वन है, फोर ए क्या है वन है, तो क्या है one by four, one by root two, one upon under root of x square plus x. अब ये देखो ये दोनों में प्लस वन बाय फोर को आप ऐड कर रहे हो और यहाँ पे माइनस वन बाय फोर ले रहे हो, बैलेंस कर रहे हो, और यहाँ पे वन बाय टू। डरना नहीं है, अपॉन में आए या जो भी आए, बस आपका कैलकुलेशन अच्छा रखना है, स्टेप सेम रखना है। अब ये अपॉन में आ रहा है तो इसमें बहुत सारे लोग पेनिक हो जाते हैं कि भाई अपॉन में है अब कैसे होगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अंडर रूट ऑफ टू और यहाँ पे इंटीग्रेशन वन अपॉन समथिंग, यहाँ पे रूट है, अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो किस तरह से हमें चीज़ों को सॉल्व करना है। देखो यहाँ पे ये x है, ये वन बाय टू का स्क्वायर है और यहाँ पे प्लस है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लिखेंगे तो x है, वन बाय फोर किसका स्क्वायर है, वन बाय टू का, और यहाँ पे स्क्वायर है। अब दोस्तों यहाँ पे ये दोनों को अगर आप सॉल्व करते हो, कैलकुलेट करते हो, तो minus one by four plus one by two, देखो यहाँ पे क्या आएगा, टू वन ज़ा टू, फोर वन ज़ा फोर अपॉन एट, तो टू बाय एट, तो क्या आएगा दोस्तों minus four minus two by four by eight, तो क्या आएगा वन बाय फोर। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय फोर। अब वन बाय फोर तो यहाँ पे आएगा, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों में से ऊपर प्लस का साइन तो प्लस में आएगा, प्लस वन बाय फोर। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे डी एक्स है, then I one which is equal to one upon root two integration one upon under root of x plus one by two का होल स्क्वायर, ये किसका है वन बाय टू का स्क्वायर है और एक है डी एक्स। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा मेन फॉर्मूला आ जाएगा वन अपॉन, आपको याद होगा, देखो यहाँ पे अब बस याद रखना कि जो फॉर्मूला आप अप्लाई करना तो अंडर रूट वाला अप्लाई करना, under root of x square plus a square d x, root वाला फॉर्मूला। अब रूट वाले फॉर्मूले में मैंने आपको हमेशा बोला था कि लॉग लिखो और यहाँ पे एक्स लिखना प्लस सेम रूट, जो भी आपका रूट आ रहा है वो सेम टू सेम यहाँ पे लिखना प्लस सी, ये इसका फॉर्मूला है। नहीं तो बहुत सारे लोग बिना रूट वाला फॉर्मूला अप्लाई करके टेन इनवर्स वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, सम रॉन्ग हो जाएगा। अब दोस्तों अगर मैं ये फॉर्मूला अप्लाई करूँ तो I one which is equal to one upon root two, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों लॉग, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स, एक्स का वैल्यू यहाँ पे क्या है दोस्तों ये है, तो यहाँ पे क्या आएगा x plus one upon two plus same root, तो यहाँ पे आपको क्या करना है सेम रूट रखना है, आप ये रख सकते हो, चाहिए तो आप स्टार्टिंग का पार्ट रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं यही अभी रख रहा हूँ, x plus one by two का whole square plus one by two का स्क्वायर और प्लस सी। अब देखो दोस्तों ये आपका, अब हम क्या करेंगे फ्रॉम फर्स्ट लिखेंगे, फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट हमारा कहाँ पे है दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे फर्स्ट तो दिख नहीं रहा है, पीछे है हमारा फर्स्ट। देखो ये हमने कहाँ पे फर्स्ट लिया है, ये इसको हमने फर्स्ट नहीं दिया, यहाँ पे फर्स्ट आएगा। अब बस आपको क्या करना है, ये पूरा का पूरा पार्ट सेम है, फाइव बाई टू भी है, बस यहाँ पे आई वन का जो आपने आंसर निकाला ना दोस्तों, ये आई वन का आंसर आपने यहाँ पे निकाला है, देखो ये, ये पूरा का पूरा आंसर बस वहाँ पे जाके क्या कर देना है, आपको रख देना है, और यही आपका क्या है दोस्तों फाइनल आंसर। चाहिए तो इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, अदरवाइज ये इसी को आप फाइनल आंसर रख सकते हो। उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट समझ में आया। अब एक सम और मैं आपको इस टाइप का बता रहा हूँ जिससे ये टाइप आपको पूरी तरह से आ जाएगा।
अब दोस्तों देखो ये एक सम है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप ये एक सम सॉल्व कर लोगे, ये सम सॉल्व कर लोगे, देन इसके बाद हम आगे के लेक्चर्स में ये दोनों सम मैं सॉल्व कराऊंगा। वैसे ये दोनों सम भी सेम है, बट ये सम मैं सॉल्व करा के आपको दूंगा, तो आगे के लेक्चर में ये पूरा का पूरा पार्ट हम कंप्लीट कर देंगे। बट इसके बाद मैं बोल रहा हूँ कि उसके बाद वाले भी दोनों सम आप खुद से सॉल्व कर सकते हो, बट मैं करवा के दूंगा, बट ये वाला आप ट्राई करना। अब जितने मैंने सम्स कराए हैं दोनों सम्स आपको अच्छे से एक एक बार क्या कर देना है, प्रैक्टिस कर लेना, जिससे आपकी चीज़ें बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।